नमस्कार मित्रो, स्वागत छे तमारू अमारी यूट्यूब चैनल लिविंग हेल्दी मा आजना वीडियो मा आपने जेने कचरामों फेकी दईये छिए तेवी केरी नी गोटली ना फाइदा विशे जानकारी प्राप्त करी शू परन्तु हूँ तमने केरी नी गोटली ना फाइदा विशे जानकारी आपू ए पहला जो तमे अमारी यूट्यूब चैनल ने हजूचूदी सब्सक्राइब नथी करी तो प्लीस चैनल ने हमलाज सब्सक्राइब करी दो औने बाजूमा आपेलू बेल नुआ कोंद बावी दो जेथी अमारा आवाज नवा नवा वीडियो तमाना सुधी तरत पहुची शके तो चालो मित्रो हवे आपने जानिये केरी नी गोटली ना फाइदा विशे गुजरात नी क्रुशी उनिवर्सीटी द्वारा केरी नी गोटली तथा तेनी चाल पर अनोखु संशोधन करवामा आवी छे भारत मा एशी टका शाकाहरी मानसोमा विटामिन बी बार नी उनप होई छे ते दूर करवामा केरी नी गोटली मदद रूप बनी शक्ये छे केरी नी गोटली मा थी मरतू मेंगी फेरिन नामनू गटक मानव बलड माना सुगर ना लेवनले पन नियंत्रण मा राखवामा मा महत्वनी भुमी का बजवे छे सरदार पटेल क्रुशी उनिवर्शीटी ना भुद्पूर्व विद्यार्थी गोर्धन भाई पटेलनू कहिवू छे के 100 ग्राम गोटली मा थी 2 किलो केरी ना रस करता पन वदू पोशक्तत्वो मरी रहे छे केरी करता 50 गणा वदू पोशक्तत्वो धरावती गोटली ने कचरामों फेकी देवामों आवी रही छे केरीनी गोटली मा संतुलित प्रमाण मा प्रोटीन अने कार्बोहाइड्रेट्स होय छे मानव शरीर माटे जरूरी 20 एमिनो एसीड मा थी 9 एमिनो एसीड शरीर मा बंता जन थी और 9 एमिनो एसीड केरीनी गोटली मा थी बहु मोटी मा त्रामा बढ़े छे एमिनो एसिड माथी तैयार थता प्रोटीन अज शरीर नी पाचन सहित नी दरेक क्रिया मां महत्वनी भुमी का बजवे छे केरी नी गोटली माथी विटामिन C, K अने E मले छे जे शरीर माथी कच्रो दूर करना रा एंटी ओक्सिडन्ट तरीके नी भुमी का बजवे छे केरी नी गोटली माथी सोडियम, पोटेशियम, केलसियम, मेगनेशियम, आयर्न, एटले के लोह तत्व, जसत, मेंगेनिज, जेवा खनिज तत्व पन मड़ी रहे छे केरी नी गोटली नी माफक केरी नी छाल माँ पन मेंगी फेरिन होई छे तेथी पाकी केरी जो छाल साथे खावा मुआवे तो पन डायाबिटिस ना दर्दियोंने फाइदो मड़ी शके छे छालनी साथे मानव शरीर मां आंतरडा मां जता फाइबर पाचननी प्रक्रियाने शरण बनावे छे शरीर मां जता फाइबर शरीर मांनी वदारानी सुगर बहार खेची जाए छे केरी नी गोटली ना केटलाक नुस्खा विशे जाणिए एक रक्तापित रूपे लोही नी उल्टी थती होए तो केरी नी ताजी गोटली अथवा सुकी गोटली ने पाणी मां के दूध मां पिसी तेनो रस गारी ने नाक मां टिपा पाडवा अने पावो जो नसकोरी फुटती होए तो पन आज नुस्खो अपना वो कोईपन प्रकारे जो जाडा मां लोही पड़तु होए तो छास अथवा चोखाना ओसा मण मां गोटली वाटी ने पिवड़ाववी गर्ब वती महिला ने जाडा थया होए तो गोटली चावी ने खवड़ाववी जे मां पुषकर प्रम्हाण मां जाडा उल्टी थाए छे तेवा रोग कोलेरा मां गोटली दही मां आपवी हिता वह छे वारम वार पेशाब करवा जवु पड़तु होए ते रोग मां गोटली फाइदा कारक छे बालक पथारी मा पेशाब करतु होए तो तेमा पण केरी नी गोटली भाइदो करे छे करम या एटले के क्रूमी ना दर्द मा गोटली खावी अथवा मधमा गोटली नू चूर्ण चाटू वदू पड़तो परसेवो थतो होए तेमने गोटली नू बारिक चूर्ण शरीरे चोरी ने हम्मेशा स्नान करवू जोईए माथामा खोडो थयो होए तो गोटली अने खस-खस ने पाणी मा पीसी लेप करवू अने ते लेप लगावो वार कारा राखवा माटे आमणा अने केरी नी गोटली नो जाडो लेप करवू आमणा अने केरी नी गोटली नो लेप करवा थी वार स्निक्द अने मजबूत बने छे मित्रो आ हता आपने जेने कचरामा फेकी देए छिए अने जे सरडता थी तथा मफतमा मरी रहे छे तेवी केरी नी गोटली ना अदभूत फाइदा मित्रो मने विश्वास छे के तमे पन केरी नहीं गोटली ना आ फायदा विशे जान्या पछी केरी नी गोटली ने साचववानू चालू करी देशो अने तेनों उप्योग करवानू पन चालू करी देशो मित्रो तमने अमारो आ वीडियो जो गम्य होए तो प्लीज वीडियो ने लाइक करजो तमारा मित्रो तथा सगासबंदियो जोड़े शेर करजो अने अमारी यूट्यूब चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना भुलशो धन्यवाद